Hello everyone, welcome to L2A classes. So आज के सेशन में हम एक और टॉपिक को डिस्कस करेंगे जो कि रिसेंटली आपका न्यूज़ में है। तो टॉपिक का नाम है आपका what is chat ChatGPT। तो ये टॉपिक क्या है इसको हम डिटेल में समझेंगे, ये किस तरीके से इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, हम एक एक टॉपिक को समझेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हम आज का सेशन। तो सबसे पहले सेशन को शुरू करने से पहले हम समझ लेते हैं कि पॉइंट ऑफ डिस्कशन क्या है जो हम आज के सेशन में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि न्यूज़ में क्यों है रिसेंटली, इसका न्यूज़ में रहने का रीज़न क्या है। उसके बाद हम समझेंगे कि ChatGPT क्या है, किस तरीके से ये फंक्शन करेगा, किस तरीके से ये वर्क करेगा। आफ्टर that हम इसके यूजेस देखेंगे कि कहाँ इसका एप्लीकेशन होगा। जब भी हम प्रीलिम्स की बात करते हैं तो प्रीलिम्स में एप्लीकेशन या टेक्नोलॉजी के बेस्ड उसके एप्लीकेशन से ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं। तो एप्लीकेशन जितने भी हैं उसके यूजेस ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, तो हमें इसको डिस्कस करना है। ठीक है, उसके बाद अगर कुछ यूजेस हैं तो ऑब्वियसली कुछ उसके लिमिटेशंस भी होंगे, तो हमें लिमिटेशंस भी समझना है। फिर हमें इसी से रिलेटेड एक टर्म समझना है, वो है आपका चैट बोट। तो ChatGPT और चैट बोट में क्या डिफरेंस है ये भी हम समझेंगे। ठीक है, फिर इसके दो अलग टाइप्स होते हैं चैट बोट के, तो हम उस टाइप्स को भी समझेंगे थोड़ा सा। फिर एट the end हम देखेंगे क्या इसके एडवांटेजेस हैं और क्या इसके डिसएडवांटेजेस हैं। ठीक है, फिर लास्ट में हम इसी तरीके के जो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे गए हैं यूपीएससी में, तो हम उससे प्रीलिम्स के पीवाईक्यू या एमसीक्यू की प्रैक्टिस करेंगे। ठीक है, तो अब ये टॉपिक किस तरीके से एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है ये समझना बहुत ज़रूरी है, because this topic is relevant from the exam perspective in the science and technology section. आपका प्रीलिम्स में एंड मेंस में वहाँ पे every time there will be a question, इससे ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ से ये टॉपिक हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो हम एक एक करके सारे टॉपिक्स को समझते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि ये आपका इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़पेपर की क्लिप है जहाँ पे ये न्यूज़ आपकी थी। तो न्यूज़ को पहले देख लेते हैं कि न्यूज़ में क्या बोला गया है। देखिए, what is open A I, A I mean artificial intelligence, ChatGPT chatbot. ठीक है, तो ये ChatGPT और चैट बोट को हम अभी समझेंगे। Why it has become a viral sensation. अब ये देखिए क्या है, the chatbot ChatGPT gives answer which are grammatically correct. ये क्या है देखिए, ये आपको आंसर्स देगा जो कि ग्रामेटिकली करेक्ट है एंड रीड भी करता है एकदम अच्छी तरीके से। ठीक है, सम हैज़ पॉइंट, बट अगर इसके इतने सारे बेनिफिट हैं, ये ग्रामेटिकली करेक्ट है, आप इसके साथ कन्वर्सेशन कर सकते हैं, तो कुछ इसके लिमिटेशन भी है। जैसे कि इसमें बोला गया है कि इसमें लैक ऑफ कंटेंट और सब्सटेंस है। ठीक है, ये आपका न्यूज़ में है ये हेडलाइन। अब इस हेडलाइन को हम कंप्लीटली समझते हैं। तो सबसे पहले देखिए हमें समझना है कि न्यूज़ में क्यों है, वाई न्यूज़। अभी रिसेंटली ओपन एआई आपका Artificial Intelligence ने इंट्रोड्यूस किया है आपका, क्या इंट्रोड्यूस किया, चैटबॉट जिसको हम बोलते हैं ChatGPT। ये क्या है, ये कन्वर्सेशन है। कन्वर्सेशन का मतलब समझते हैं जैसे हम इंसान के साथ कम्युनिकेट करते हैं ना, तो सेम वे में इसके साथ भी ये कन्वर्सेशन आप इजीली कर सकते हैं, ठीक है। And will answer the query just like a human word. जैसे हम दो फ्रेंड आपस में कन्वर्सेशन करते हैं तो सेम इसी तरीके से आप इसके थ्रू कन्वर्सेशन करेंगे तो ये आपका आंसर देगा सिमिलर जैसे ह्यूमन में आंसर हम लोग रिप्लाई करते हैं, ठीक है। तो ये है इसका मेन न्यूज़ में रहने का रीज़न। अब इसको हम समझते हैं कि ये ChatGPT क्या है। तो देखिए सबसे पहले इसके बारे में डिटेल में समझना ज़रूरी है। ChatGPT जो है, आप इतना तो समझ गए कन्वर्सेशन के लिए यूज़ होगा, तो ये क्या करेगा, फॉलो अप करेगा क्वेश्चंस को, ठीक है। जैसे हम अपने फ्रेंड के साथ टॉक करते हैं तो वो जो हम क्वेश्चन पूछते हैं उसका रिप्लाई देता है, तो सेम इस तरीके से ये भी हमारे, हमारी तरह ही फॉलो अप क्वेश्चंस को करेगा। एंड इसमें बेनिफिट देखिए, can also admitted mistakes, मतलब अगर वो कोई गलती भी कर रहा है तो उसको भी वो मिस्टेक करेगा, ठीक है, उसको भी एडमिट करेगा। Challenge incorrect premises and reject inappropriate request. अगर हम इसमें बार बार इनअप्रोप्रिएट तरीके से हम इससे कन्वर्सेशन करने की कोशिश करेंगे तो ये आपका इनअप्रोप्रिएट जितने भी रिक्वेस्ट हैं उनको कैंसिल भी कर देगा, रिजेक्ट कर देगा। तो ये कुछ इसके बेनिफिट्स हैं और कुछ इसके यूजेस हैं, ठीक है। अब देखिए ये बेस्ड ऑन the company, कौन सी कंपनी ने आपको इसको बनाया है, GPT 3.5 series of language learning model, जिसमें लैंग्वेज लर्निंग मॉडल के बेस पे ये आपका। अब हमें समझना है कि जीपीटी क्या है, किस क्या है ये जीपीटी। तो जीपीटी का मतलब सबसे पहले समझिए, जनरेटिव प्री ट्रेंड ट्रांसफॉर्मर। इसका मतलब क्या है, प्री ट्रेंड का मतलब है आप उसको फील्ड में लाने से पहले ही उसको क्या कर रहे हैं, ट्रेंड कर रहे हैं, ठीक है। तो अब कैसे करेंगे, ये एक तरीके का कंप्यूटर लैंग्वेज को यूज़ करेगा। इंसान है, आर्टिफिशियली बनाया है, तो नॉर्मल ह्यूमन की तरह बिहेव अगर कर रहा है, कन्वर्सेशन कर रहा है, तो it means कि उसके पीछे कुछ लैंग्वेज कोडिंग फंक्शंस यूज़ किए हैं। तो ये आपका कंप्यूटर लैंग्वेज मॉडल जो रिलाई करेगा आपका deep learning technique to produce human like text based input, ठीक है। तो इसको कम्प्लीटली इस तरीके से ट्रेन करके बनाया गया है कि ये आपका ह्यूमन की तरह। अभी आपने कुछ टाइम पहले रिसेंटली न्यूज़ में भी था, आर्टिफिशियल ह्यूमंस को भी बनाया जा रहा है, रोबोट हमने देखा था न्यूज़ में। तो ये सब आपका किस पे बेस्ड हो रहा है, Artificial Intelligence पे, ठीक है। और Artificial Intelligence prelims के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, एवरी टाइम हम देखेंगे वहाँ पे क्वेश्चन आते ही हैं, ठीक है। तो ये भी डायरेक्टली पूछ सकता है कि रिलेटेड टू विच, तो आपको पता होना चाहिए कि ये क्या है और क्यों इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब देखिए ये मॉडल जो है आपका ये ट्रेंड होता और प्रिडिक्ट कर सकता है। जैसे देखिए हम अपने फ्रेंड से बात करते हैं तो हमारे फ्रेंड को पता होता है कि हाँ अगला क्वेश्चन ये क्या पूछेगा और वो उसी तरीके से रिप्लाई करता है। तो सेम वे में ये जो है आपका ये मॉडल जो है इसको ऐसा ट्रेंड किया गया है कि ये प्रिडिक्ट भी कर लेगा, मतलब समझ जाएगा कि अब नेक्स्ट क्या आएगा, ठीक है, मतलब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा। And that's why one can technically have a conversation with ChatGPT. अगर हम कन्वर्सेशन कर पा रहे हैं, अगर मैं सपोज इस ये पेन है, ठीक है, अब मैं इसके साथ डायरेक्टली कन्वर्सेशन कर पाऊंगी नहीं ना, because इसके पास कोई सिस्टम नहीं है, कोई फंक्शन नहीं है, ये मेरे को समझ ही नहीं पा रहा, ठीक है, नॉन लिविंग थिंग्स है, तो हम इसके साथ इंटरेक्शन नहीं कर सकते। बट ये क्या है, आप इसके साथ इंटरेक्शन कैसे करोगे, because ये आपकी फीलिंग्स को समझ रहा है, ये समझ रहा है कि अगला फॉलोअप क्वेश्चन आप क्या पूछेंगे, ठीक है, इसीलिए इसके इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, इसलिए इतना ज़्यादा ये न्यूज़ में है, ठीक है।
अब देखिए जो चैटबॉट होता है ये एक और तरीके से ट्रेन किया जाता है। कैसे किया जाता है, इसमें है आपका आर एल एच एफ। इसका मतलब क्या होता है, reinforcement learning from the human feedback. मतलब एक बार तो आपने इसको हम दोबारा से ट्रेन कर सकते हैं, अपग्रेड कर सकते हैं, कैसे, जो भी ह्यूमंस के फीडबैक आए उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो इसलिए ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसके इतने ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। अब यूज़ कहाँ होगा इसका, चैटबॉट तो ChatGPT तो डेवलप कर दिया, अब इसका यूज़ कहाँ पे करेंगे? देखिए हम इसको यूज़ कर सकते हैं रियल लाइफ एप्लीकेशंस में। कैसे, जैसे कि आपका जो भी है डिजिटल मार्केटिंग में हम इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा हम इसको ऑनलाइन कंटेंट क्रिएशन में भी यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा हम आंसर करने में जो भी देखिए कस्टमर सर्विस क्वेरीज होती है वहाँ पे हम हायर करते हैं किसी पर्सन को जो कस्टमर सर्विस को रिस्पॉन्स करता है, वहाँ पे हम इसको लगा सकते हैं और ये अपना ऑटोमेटिकली आपका नेक्स्ट क्या आएगा उसका रिप्लाई करते रहेंगे, ठीक है। और देखिए यहाँ पे दूसरी बेनिफिट क्या है, देखिए ये लार्ज स्केल में क्वेश्चंस को भी रिस्पॉन्ड कर सकता है। जैसे हम लोग अगर जॉब में किसी पर्सन को हायर करते हैं तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो एवरी क्वेश्चन को हैंडल करे, है ना, ह्यूमन की तरह, क्योंकि हम ह्यूमन है। तो अब इसमें क्या है कि ये लार्ज स्केल में क्वेश्चंस को भी हैंडल कर सकता है, इसलिए इसका बेनिफिट है, ठीक है। While intimating human speaking style, ऐसा नहीं है कि कोई रोबोटिक स्टाइल में ये बात करेगा, सिमिलर जैसे मैं अभी बोल रही हूँ तो सेम इसी तरीके से ये भी बोलेगा ह्यूमन की स्टाइल में, ठीक है। अब देखिए एक और चीज़ क्या है, it is being seen as a replacement of basic emails, जैसे कि बेसिक ईमेल्स का रिप्लाई करना, उसके लिए हम इसको यूज़ कर सकते हैं। पार्टी प्लानिंग लिस्ट, ये जितनी भी चीज़ें हैं इन सब में हम इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है इस तरीके से। अब इसके अगर इतने सारे बेनिफिट हैं तो कुछ इसके लिमिटेशंस भी हैं। तो लिमिटेशन क्या है, देखिए सब सबसे पहली थिंग तो Artificial Intelligence में क्या है, जितने भी टूल्स डेवलप हुए हैं अभी तक कि वो क्या है आपके सेक्शिएट बायस है। इसका मतलब क्या होता है, आप ह्यूमन में हम डिफ्रेंशिएट करते हैं ना, this is a male, this is a female, but यहाँ पे आप नहीं कर सकते because एक टेक्नोलॉजी है, एक रोबोट की तरह है, तो रोबोट में कोई ह्यूमन, कोई फीमेल, कोई मेल नहीं है। तो इस तरीके से सबसे पहली लिमिटेशन तो इसकी यही है, ठीक है। अब दूसरी क्या है, डिस्प्ले क्लियर रेशियल, मतलब एक रेशियल डिफ्रेंशिएशन आ रहा है यहाँ पे, कुछ नहीं है मेल फीमेल का। दूसरी चीज़ देखिए, अब देखिए जो ये रिस्पॉन्स कर रहा है ये ग्रामेटिकली करेक्ट है, सब आपने एक सिस्टम में फिट किया है सारी चीज़ें, बट उसकी नॉलेज तो वहीं तक लिमिटेड है ना, वो ज़्यादा चीज़ पे उसका नॉलेज नहीं है। सबसे मेन चीज़ यहाँ पे ये प्रॉब्लम आ रही है कि lack lack context and substance उसके पास है ही नहीं इतने ज़्यादा, ठीक है, because जितना आपने उसमें फिट किया है उतना ही वो ग्रामेटिकली करेक्ट, उतने ही चीज़ पे वो रिस्पॉन्स कर पा रहा है, ठीक है। तो ये इसकी और लिमिटेशन है। उसके अलावा एक और लिमिटेशन है, इसकी जो नॉलेज है वो भी रिस्ट्रिक्टेड है ग्लोबल इवेंट पे। ह्यूमन क्या करते हैं, अपने आप को according to the development, according to the technology अपने आप को अपग्रेड करते रहते हैं ना, बट ये टेक्नोलॉजी है इसमें क्या है, लिमिटेड नॉलेज है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इसके क्या है लिमिटेशंस भी है, जिसकी वजह से थोड़ा बहुत इसमें प्रॉब्लम हो रही है। सारे एआई में तो सारे जितने भी मॉडल्स हैं उसमें ये प्रॉब्लम तो है ही आपकी, ठीक है, because वो एक मशीन है, एक टेक्निक है, तो उसमें कोई मेल फीमेल जेंडर है ही नहीं, ठीक है। तो ये इसके कुछ लिमिटेशंस थे और ये इसके कुछ हमने अभी यूजेस देखे, ठीक है।
अब देखिए लिमिटेशन, दूसरा लिमिटेशन एक चीज़ ये भी हो सकता है कि ह्यूमन की रिप्लेसमेंट जॉब की जितनी पर्सन की रिक्वायरमेंट थी वहाँ पे ये वर्क कर लेगा तो जॉब्स में भी डाउन होगा, ये सब चीज़ें भी हैं। अब हमें एक टर्म समझना है चैट बोर्ड। ये क्या है चैट बोर्ड? चैट बोर्ड को हम लोग चैटर बोर्ड भी बोलते हैं, ठीक है, चैटर बोर्ड भी बोलते हैं। ये आपका क्या है, a form of artificial intelligence using messaging app. Messenger जो भी हम लोग ऐप्स हैं ना उसमें इसको यूज़ किया जाता है। अब ये किस तरीके से हेल्प करता है, देखिए ये कन्वर्सेशन करता है किसके साथ, कस्टमर के साथ। आप लोगों ने देखा भी होगा कहीं पे हम कोई क्वेरीज डालते हैं तो ऑटोमेटिकली वहाँ पे रिस्पॉन्स आ जाता है। तो कोई पर्सन अवेलेबल 24/7 नहीं रहता है, एवरी एवरी पर्सन की जॉब की फिक्स टाइमिंग होती है, बट आपको रिस्पॉन्स उस समय भी मिलता है। कैसे मिलता है? With the help of AI, ठीक है। तो कस्टमर क्या होता है, they are automated program that interact with the customer like a human would and cost little little to nothing to engage with, ठीक है। मतलब बहुत कम इसमें खर्चा भी आ रहा है और ये चीज़ें बहुत ईजिली भी हो जा रही है, ठीक है। चैट बोर्ड में बोर्ड चैट कर रहे हैं आप, जैसे कि एग्जाम्पल अगर आप देख सकते हैं जो अभी हम लोग यूज़ करते हैं सबसे फेमस एलेक्सा, हर किसी के घर में आजकल एलेक्सा है, हम एलेक्सा से बोलते हैं, कन्वर्सेशन करते हैं। और इसके अलावा देखिए कहाँ पे यूज़ होता है, मेनली चैट बोर्ड बिजनेसेस में होता है, फेस फेसबुक मैसेंजर वगैरह में यूज़ करते हैं हम। अब इसके ऑपरेट दो तरीके से ये ऑपरेट करता है। जो चैट बोर्ड है इसका ऑपरेट करने का तरीका दो है, मतलब इसमें दो दो फंक्शन पे वर्क करता है। पहला है मशीन लर्निंग और जिसमें और दूसरा है आपका सेट ऑफ गाइडलाइंस। अभी समझेंगे डिफरेंट टाइप्स। तो अब इसके बाद हम देखते हैं इसके टाइप्स क्या है। देखिए दो तरीके से चैट बोर्ड आपका वर्क करता है। पहला वर्क किस तरीके से करता है, फर्स्ट टाइप है आपका chatbot with set guidelines. अब इसको समझते हैं। देखिए सपोज हम uh, किसी ऑर्गेनाइजेशन में कम काम करते हैं तो हमें एक प्रॉपर गाइडलाइंस दी जाती हैं, है ना, कि आपको इस तरीके से इसको फॉलो करना है, आप उसी को फॉलो करते हैं। तो सेम वे में यहाँ पर भी है, आपको इस चैट बोर्ड में क्या होता है तो आप उस लिमिटेड उस पर ही काम करेंगे जितना आपको बताया गया है, आप अपने से एक्स्ट्रा वर्क नहीं करेंगे। तो सेम यहाँ पे देखिए क्या है, only response to a set of number requested and vocabulary and it and is only an intelligence and is programming code. जो भी उसके प्रोग्रामिंग कोड में वहाँ पे फिट किया गया है वो उतनी ही इंफॉर्मेशन को आपको आगे पास ऑन करेगा, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हैं ऑटोमेटिक बैंकिंग वगैरह में हम इसको यूज़ करते हैं। तो पहला टाइप तो हमने समझा जिसमें गाइडलाइंस के बेस पे वो वर्क कर रहा है। अब सेकेंड टाइप देखिए, सेकेंड टाइप क्या है, मशीन लर्निंग चैटबॉट। अब नाम से थोड़ा समझ में आ रहा है, इसमें देखिए क्या होता है। A chatbot that function through machine learning have a artificial neural network inspired by the neural node of of the human brain. देखिए ह्यूमन ब्रेन कैसे रिस्पॉन्स करता है, हमारे न्यूरॉन्स हमें सिग्नल को पास ऑन करते हैं एंड हम रिस्पॉन्स करते हैं। तो सेम वे में मशीन लर्निंग चैटबॉट को इस तरीके से डेवलप किया गया है कि वो भी इस तरीके से फंक्शन कर सके आपका, ठीक है। अब देखिए जैसे कि हम इसको देख सकते हैं, The the bot is programmed to self learn and it is introduced to a new dialogue and word. तो इसलिए ये नए वर्ड्स को भी ला सकता है, बट उसमें नहीं लाएगा क्योंकि उसमें आपका गाइडलाइंस जो है वो फिक्स करी गई है। यहाँ पे आप न्यूरॉन की तरह फंक्शन कर रहे हैं एक तरीके से, तो आप अलग अलग गाइडलाइंस को, अलग अलग वर्ड्स को ला सकते हैं जैसे ह्यूमन करते हैं, ठीक है। In effect as a chatbot receiver new voices और textual dialogues, the number of inquiry that it can is reply to and the accuracy of each response is given increases. अब इसमें अपने आप को नए वर्ड सीख रहा है, नए डेवलप कर रहा है, तो उसके रिस्पॉन्स करने की एक्यूरेसी क्या होगी, ज़्यादा अच्छी होगी, ठीक है। तो दो डिफरेंट टाइप के हमने समझे कि कौन कौन से टाइप्स हैं इसके, तो I hope आपको ये समझ में आया होगा। अब देखते हैं कि इसके एडवांटेजेस क्या है। सबसे पहला एडवांटेजेस मैंने आपको बताया कि ये आपको कस्टमर सर्विस प्रोवाइड कर देगा ट्वेंटी फोर इंटू सेवन, जो कि ह्यूमन नहीं कर पाता है, ठीक है। अब दूसरा देखिए, दूसरी चीज़ क्या होगी, अगर ऐसे होगा तो आपका आ, लोगों को हायर करना, जो ये सब प्रॉब्लम है ये क्या हो जाएंगी, इजीली सॉल्व हो जाएंगी। तो देखिए, free up phone lines and are far less expensive, ज़्यादा कम एक्सपेंसिव होगा because long run में हायरिंग करना पड़ता है पीपल को परफॉर्म करने के लिए, सपोर्ट के लिए, तो वो सब चीज़ों की रिक्वायरमेंट नहीं पड़ेगी। इनडायरेक्टली ह्यूमंस की जो जहाँ पे यूज़ है, जहाँ पे वो वर्क करते हैं, उसकी जगह पे एआई वर्क करेगा, तो ह्यूमन की जॉब की जो चांसेस हैं वो क्या हो जाएंगे, डिक्रीज हो जाएंगे, ठीक है। Using AI and the natural language processing chatbot are becoming better and understanding my customer want and providing the help they need. देखिए, अगर ह्यूमन को आप हायर कर रहे हैं, समझना एग्जाम्पल से, अगर आप ह्यूमन को हायर कर रहे हैं तो आपको पहले उसको ट्रेनिंग देना पड़ता है। Human brain is not like a machine, है ना, we learn every day, तो हम एवरी डे हम कुछ ना कुछ सीखते हैं, तो हम मशीन की तरह एकदम इन एकदम करेक्ट आंसर और एकदम करेक्ट रिस्पॉन्स नहीं देंगे, कभी कभी हमसे गलती हो सकती है। बट यहाँ पे क्या होगा, आपने प्रोग्राम फिट किया है कि उसको वही रिप्लाई देना है, तो वो ग्रामेटिकली इनकरेक्ट कभी होगा ही नहीं, ठीक है। तो जो लोगों को चाहिए वो ये इजीली प्रोवाइड कर देगा, ठीक है। और उसके बाद ये जो कंपनीज़ हैं, जो बड़ी बड़ी कंपनीज़ हैं, वो इसको ज़्यादा यूज़ प्रेफर कर रही हैं, because क्यों, वो इजीली डाटा को कलेक्ट कर सकती हैं, कस्टमर की जो भी क्वेरीज हैं उनको इजीली हैंडल कर सकती हैं। और देखिए, ह्यूमन के रिस्पॉन्स करने की एक कैपेसिटी होती है, तो रिस्पॉन्स टाइम जो है यहाँ पे बहुत जल्दी होगा, सेटिस्फेक्शन होगा and so on so on. तो बहुत सारे एडवांटेजेस तो हैं इसके, बट डिसएडवांटेजेस भी है। डिसएडवांटेजेस क्या है, देखिए, not fully compressed a customer input and may provide in incoherent answer. मतलब एकदम uh, इंसान से तो आप कुछ भी पूछ सकते हैं, अगर आपको वो चीज़ समझ में नहीं आ रही है तो आप उसके अराउंड के जो भी क्वेरीज हैं आपकी वो पूछ के आप अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। बट ये इस तरीके से वर्क नहीं करेगा ना, ये उतना ही रिस्पॉन्स देगा जितना इनको पता है, जिन जितना इनके सिस्टम में प्रोग्राम में फिट किया है। तो पहली प्रॉब्लम तो ये है, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या होती है, दूसरे हैं many chatbot are also limited in the scope of queries that they are able to respond to. बहुत सारे चैटबॉट ऐसे हैं जिनकी नॉलेज अभी हमने समझा ना दो डिफरेंट टाइप के, तो जिस जिस फंक्शन पे अगर वो गाइडलाइन वाले फंक्शन पे वर्क कर रहा है तो इसका मतलब है उसकी नॉलेज क्या है, लिमिटेड है, तो वो आपके आंसर्स नहीं दे पाएगा। अब उसके बाद देखिए चैटबॉट क्या है, इसको जो लाना वो इतना ईजी भी नहीं है, expensive to implement and maintain. आप एक बार तो ले आएंगे बट उसको मेंटेन करना, उसको ये करना, इसमें पैसा ज़्यादा खर्च होगा, ठीक है। Specially if they are must be customise and updated often. अगर बार बार इसको अपडेट करना पड़ेगा ना आपको, जो नॉलेज आपने एक बार फिट करी है, ऐसा तो नहीं है दस साल बाद भी वही नॉलेज उस पर रहेगी। ह्यूमन तो अपने आप को अपग्रेड करते हैं, बट यहाँ पे तो आपको अपग्रेड करना पड़ेगा, तो ये भी एक इशू है इसमें, ठीक है। अब देखिए the challenges of AI metamorphosing into sentient are far in the future, however unethical AI perpetrating historical biases and echoing hate speech are the real danger to watch for, ठीक है। इसका मतलब क्या है, देखिए इन फ्यूचर में मे बी ये कुछ जॉब पूरी खा जाएगा तो कुछ हेट स्पीच लोगों के मन में वो सब चीज़ें भी आपकी आती हैं। Because देखिए अगर कोई टेक्नोलॉजी आ रही है तो ह्यूमन का कंप्लीटली रिप्लेसमेंट हो जाएगा वहाँ पे। अगर ह्यूमन का रिप्लेसमेंट हो जाएगा तो इंडिया की पॉपुलेशन ऑटोमेटिकली इतनी ज़्यादा है तो लोग लोगों के पास जॉब नहीं रहेगी, समझ रहे हैं ना। आप एक बार मशीन में फिट कर देंगे जहाँ पे सौ एम्प्लॉय काम करते थे वो सिंगल एक चैटबॉट काम करेगा, तो सौ लोगों की जॉब क्या हो गई आपकी, खत्म हो गई। तो डिसएडवांटेजेस तो बहुत सारे हैं इसके, ठीक है। अब देखिए इससे इसी तरीके के प्रीवियस ईयर में कितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो हम देखते हैं। देखिए ये क्वेश्चन आपके सामने है प्रीलिम्स 2022 का, डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं आपके जो टर्म न्यूज में रहते हैं। क्वेश्चन क्या है देखिए, which with the present state of development AI, AI से एवरी टाइम क्वेश्चन आते हैं, एआई एआई प्लीज अच्छी से पढ़ना है। AI can effectively to which of the following, ठीक है। पहला ऑप्शन है आपके सामने bring down electricity consumption in the industrial unit, क्या ऐसा होगा अगर हम एआई को यूज करेंगे तो। सेकेंड है आपका create meaningful short stories and song, कर सकते हैं हम, एलेक्सा का एग्जांपल आप ले सकते हैं, कर सकते हैं कि नहीं आप बताएंगे। डिजीज को डायग्नोसिस कर सकते हैं एआई की हेल्प से। अगला है आपका टेक्स्ट टू स्पीच कन्वर्सेशन, अगर आपने जो पहला रोबोट डेवलप किया था, आपने अगर वो देखा होगा तो रोबोट एकदम ह्यूमन की तरह बिहेव कर रहा था, तो it means कि बहुत सारे फंक्शन ह्यूमन की तरह कर सकता है। Wireless transmission of electrical energy, क्या इसमें वायरलेस ट्रांसमिशन होता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी का? तो इन चारों पांचों ऑप्शन के बेस पे आपको आंसर बताना है कि वन टू थ्री एंड फाइव होगा, वन थ्री एंड फोर होगा, टू थ्री फाइव होगा, या फिर आपके ऑल ऑफ the above. तो जनरली हम लोग क्या करते हैं साइंस एंड सेक्शन में कुछ नहीं पता है तो ऑल ऑफ the above में आंसर लगा देते हैं, है ना। बट आपको आंसर करना है, हमने अभी देखा एआई का कहाँ कहाँ पे यूज हो रहा है, चैटबॉट, उसकी हेल्प से भी आप इसको ईजिली आंसर कर सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग इसका आंसर बताएंगे। अब एक और क्वेश्चन देखते हैं हम जो प्रीवियस ईयर में पूछा गया है। देखिए ये 2018 का क्वेश्चन है एंड अगर आपने उस समय की न्यूज़ थोड़ी भी ध्यान से पढ़ी होती तो बहुत ईजी था ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करना, अदरवाइज इतने सारे डिफिकल्ट टर्म्स किसी को याद नहीं रहते हैं, ठीक है। अब देखिए बताया है कि term sometime seen in news, ये टर्म्स न्यूज़ में है। पहला है आपका बैले टू एक्सपेरिमेंट, तो अब इसमें बताना है Artificial Intelligence में यूज़ होता है ये।
तो Artificial Intelligence में देखिए आपको ध्यान में रखना है कि ये फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी है। तो फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी है मतलब आज इसके जो एडवांटेजेस हैं कल को इसके एडवांटेजेस बढ़ सकते हैं। तो जो भी इसमें आपको एग्जाम में देगा वो करेक्ट ही होगा। तो यहाँ से आप गेस कर सकते हैं कि फर्स्ट वन इज करेक्ट। अब सेकेंड देखिए क्या है, blockchain technology. Blockchain technology is also futuristic technology. तो बताया है कि डिजिटल और क्रिप्टो करेंसी, ये तो हम लोग बहुत सुनते हैं न्यूज़ में, तो सबको पता ही होगा कि ये करेक्ट है या नहीं है। लास्ट है आपका देखिए कैस्पर कैश नाइन, उसके बाद है पार्टिकल फिजिक्स। क्या ये पार्टिकल फिजिक्स में यूज होता है? तो ये तीन ऑप्शन आपके सामने है। अगर आप इसमें अब क्वेश्चन में क्या पूछा है ये भी ध्यान से पढ़ना है कि करेक्टली मैच्ड है या फिर इनकरेक्टली मैच्ड है, ठीक है। उसमें भी हम लोग क्वेश्चन गलत कर देते हैं। तो करेक्टली मैच बताना है इसमें से कौन सा करेक्टली मैच है। One and three, two and two and three and one, two and three. अगर आप एक ऑप्शन एलिमिनेट कर देंगे तो इसके आंसर पे डायरेक्टली आ जाएंगे, ठीक है। और इसी से आपका फिर नेक्स्ट ईयर में और क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, इसी टॉपिक से। तो इसलिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का एनालिसिस करना is very important for the prelims examination, ठीक है। प्रीलिम्स में, मेंस में भी इतना ही इंपॉर्टेंट है। तो आई होप आपको ये, अ, सेशन अच्छा लगा होगा। अगर आपको फिर भी कोई डाउट्स हैं तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। हम लोग मिलते हैं फिर एक नेक्स्ट सेशन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।